दोस्तों नमस्कार। याद कीजिए लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस, जब विपक्ष के नेता राहुल गांधी अपने रैलियों में कह रहे थे कि वो इस देश में लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, तो सत्ता पक्ष में मौजूद तमाम नेताओं ने और गोदी मीडिया ने राहुल गांधी के इस बयान को बेबुनियाद बताया था। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक के बाद एक ऐसे कई उदाहरण सामने लाने वाला हूं जिससे आपको पता चलेगा कि हमारे सिस्टम को भीतर से कैसे खोखला किया जा रहा है और अब कई ऐसे लोग जो बड़े पदों पर बैठे हुए हैं उनकी सत्तारूढ़ पार्टियों से नजदीकियां दिखाई देने लगी हैं। दरअसल दोस्तों इसी साल सत्ताईस अप्रैल को रिटायर हुए उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश Rohit Arya शनिवार को मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला की उपस्थिति में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। ये वही न्यायाधीश है जिन्होंने साल दो हज़ार इक्कीस में इंदौर में एक कॉमेडी शो में धार्मिक भावनाओं को अपमानित करने की शिकायत पर कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी और नलिन यादव को जमानत देने से इंकार कर दिया था। हालांकि फारूकी को फरवरी दो हज़ार इक्कीस में supreme court ने जमानत दे दी थी और कुछ दिनों बाद नलिन यादव को भी जमानत मिल गई थी। इनके कार्यकाल में दोस्तों ये एकमात्र ऐसा मामला नहीं रहा है। जुलाई दो हज़ार बीस की अगर बात करें तो एक और विवादास्पद फैसले में Rohit Arya ने एक महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाने के आरोपी विक्रम बागरी को इस शर्त पर जमानत दे दी कि वह अपनी पत्नी और मिठाई का डब्बा और राखी के साथ उसके घर जाएंगे और इसकी रक्षा करने का वादा करेंगे। दो हज़ार इक्कीस में इस फैसले को भी supreme court ने रद्द कर दिया था। सोचिए, जिस आरोपी पर एक महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाने का आरोप लगता है उसे सजा के तौर पर उन्होंने मिठाई का डब्बा लेकर उसके ही घर जाने की सजा सुनाई थी। अब ये बीजेपी का हिस्सा हो चुके हैं। सोचिए दोस्तों कितनी गंभीर बात है। और दोस्तों आगे इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तमाम उदाहरण देने वाला हूं जिससे आपको ये समझ आएगा कि कैसे सिस्टम के भीतर मौजूद लोग या रिटायर्ड अधिकारी अब एक एक कर अपना असली चेहरा दिखा रहे हैं और इन्हीं के कारण हमें हमारे देश में लोकतंत्र कितना मजबूत है यह पता चलता है। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बहरहाल पहले Rohit Arya की बात हमने शुरू की थी, उसे पूरा करते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य करते समय आर्य अपने अदालती तौर तरीकों को लेकर वकीलों की खिंचाई करने के लिए सोशल मीडिया में एक सनसनी बन चुके थे। ऐसे ही एक सुनवाई के दौरान आर्य ने एक महिला वकील को बार बार या अंग्रेजी जो शब्द होता है वाई ए एच या शब्द का उपयोग करने के लिए डांटते हुए कहा था कि यदि आप एक और बार या का उपयोग करते हैं तो मैं आपकी फाइल बंद कर दूंगा और आपको वापस भेज दूंगा। आप कैफे कॉफी डे में नहीं बैठे हुए हैं, मेरी अदालत में है। जनवरी दो हज़ार चौबीस में एक अन्य मामले में आर्य ने ग्वालियर उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के रूप में कार्य करते हुए अदालत की अध्यक्षता करते समय गैलरी में बैठे एक छोटे कानून के छात्र को अपने पानी की बोतल से पानी पीने के लिए डांटा था।
कानून के छात्र का पता पूछने के बाद आर्य ने कहा कि ये कोई कैफेटेरिया नहीं है, आप बस अपनी बोतल खोलकर पानी पीना यहाँ पर शुरू नहीं कर सकते हैं। अगर तुम्हें कुछ लेना है तो बाहर जाओ, मेरे अदालत कक्ष में पानी, कॉफी आदि पीने की अनुमति नहीं है। सोचा अपने कार्यकाल में ऐसे तमाम उदाहरणों के लिए सदैव हेडलाइन बन चुके पूर्व न्यायाधीश अब बीजेपी में शामिल हो रहे हैं और ऐसा करने वाले वो पहले नहीं है। लेकिन क्या ऐसा करने के कारण दोस्तों ये लोगों का जो भरोसा सिस्टम पर है उसे धीरे धीरे खत्म नहीं हो रहा है? आपको याद होगा कुछ महीनों पहले कलकत्ता उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश Abhijit gangopadhyay ने पांच मार्च को इस्तीफा दिया था और दो दिन बाद वो बीजेपी में शामिल हो गए थे। गंगोपाध्याय को दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के दौरान पश्चिम बंगाल की तुमलुक सीट से भाजपा ने टिकट दिया था और उन्होंने तृणमूल कांग्रेस के देवांशु भट्टाचार्य को इस सीट पर हराया था। पार्टी में जब वो शामिल हुए थे उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, हमारा मुख्य उद्देश्य बंगाल से एक भ्रष्ट सरकार को हटाना है और यह सुनिश्चित करना है कि इस लोकसभा चुनाव में इसके निष्कासन की नींव तैयार की जाए। मुझे यह देखकर दुख होता है कि बंगाल लगातार पीछे जा रहा है। बंगाल में बीजेपी का सत्ता में आना जरूरी है, राज्य सरकार के खिलाफ गंभीर लड़ाई लड़ने की जरूरत है। सोचिए, दो दिन पहले इन्होंने इस्तीफा दिया था और दो दिन बाद वो कह रहे थे कि पश्चिम बंगाल में बीजेपी को सत्ता में आना है। जब उन्होंने बीजेपी का हाथ थामा था दोस्तों, तो उन्होंने कहा कि वो पहले से ही बीजेपी के संपर्क में थे और बीजेपी के कुछ नेता उनके संपर्क में थे। बतौर जज सितंबर दो हज़ार बाईस में एक बंगाली समाचार चैनल को दिए हुए इंटरव्यू में उन्होंने टीएमसी नेता अभिषेक बनर्जी की आलोचना की थी, तब भी जब वो एक मामले की सुनवाई कर रहे थे जिसमें इन्हीं तृणमूल कांग्रेस नेता पर आरोप लगाया गया था। उस समय supreme court ने इस मामले को संज्ञान लेते हुए इन पर फटकार भी लगाई थी कि आप जब किसी मामले की सुनवाई कर रहे हैं तो उस समय आप किसी मीडिया से बात ना करें। आप सोचिए, दो हज़ार बाईस में भी अभिषेक बनर्जी पर कुछ कहते हैं, दो हज़ार चौबीस में रिटायर या इस्तीफा देने के दो दिन के बाद जब वो बीजेपी में शामिल होते हैं, बंगाल से वो टीएमसी की सत्ता को निकालने की बात करते हैं। क्या ऐसे एक के बाद एक जज अगर राजनीतिक पार्टी में शामिल होते हैं और उससे पहले उनकी ओर से दिए गए फैसले का किसी एक राजनीतिक पार्टी की विचारधारा से मेल खाता है, तो क्या जो लोगों का स्वतंत्र न्यायपालिका पर विश्वास और भरोसा है, क्या वो खत्म नहीं हो जाएगा दोस्तों? सच कहे तो गंगोपाध्याय किसी संवैधानिक अदालत के पहले ऐसे न्यायाधीश नहीं है जो इस्तीफा देकर राजनीति में शामिल हुए हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में भारत के पूर्व न्यायाधीश कोका सुब्बा राव ने विपक्षी उम्मीदवार के रूप में राष्ट्रपति चुनाव लड़ने के लिए सेवानिवृत्त होने से तीन महीने पहले इस्तीफा दे दिया।
supreme court के न्यायाधीश बहारुल इस्लाम ने लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए उन्नीस सौ तिरासी में रिटायर होने से छह सप्ताह पहले इस्तीफा दे दिया था और रिटायरमेंट के बाद न्यायाधीश, राज्यपाल और राज्यसभा सदस्य बने हैं, कई जगहों पर बन चुके हैं। हालांकि अगर गंगोपाध्याय की बात करें तो इनका कार्यकाल विवादों से भरा रहा है और जिस मामले की वो सुनवाई कर रहे हैं उसी मामले को लेकर उनकी ओर से यह कहा जाना कि अभिषेक बनर्जी ने बहुत संपत्ति जमा किया हुआ है, क्या इसे एक प्रोफेशनल बायस के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए? दोस्तों आप बताइए। इस साल मई महीने में एक और उदाहरण देखिए आप, जब कलकत्ता उच्च न्यायालय के न्यायाधीश न्यायमूर्ति चित्तरंजन दास अपने पद से रिटायर हुए, तब उन्होंने अपने फेयरवेल स्पीच में कहा कि वो बचपन से RSS से जुड़े हुए हैं और उनके व्यक्तित्व की आकार जो उनको मिली है और उनमें जो साहस और देशभक्ति पैदा हुई है उसमें RSS ने बहुत मदद की है। इसके अलावा दोस्तों याद कीजिए बाईस जनवरी अयोध्या में हुए कार्यक्रम में supreme court के चार रिटायर्ड चीफ जस्टिस और एक दर्जन से ज्यादा supreme court के रिटायर्ड जज भी शामिल थे जिन्होंने इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया था। उसमें former chief justice of India N V Ramana, former chief justice of India U U Lalit, former chief justice of India J S Khehar और former chief justice of India V N Khare शामिल हैं। पूर्व सीजेआई जे एस खेहर ने ही साल दो हज़ार सत्रह में अयोध्या मामले पर व्यक्तिगत रूप से मध्यस्थता करने की बात कही थी। इसके अलावा अयोध्या में जस्टिस अशोक भूषण भी शामिल थे, जो उस पांच जज कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का हिस्सा थे जिन्होंने साल दो हज़ार उन्नीस में राम मंदिर के निर्माण का रास्ता साफ किया था। दोस्तों हो सकता है कि ये सभी पूर्व जज अपने निजी भावनाओं के तहत वहां पर पहुंचे होंगे, लेकिन जिस दिन पूरा कार्यक्रम को एक राजनीतिक इवेंट में बदला गया, जिस दिन सैकड़ों के तादाद में टीवी कैमरा वहां पर मौजूद थे, उस समय वहां पर मौजूद रहकर क्या इन लोगों ने जनता के मन में जो न्याय व्यवस्था को लेकर सवाल उठते रहते हैं उसे और मजबूत नहीं कर दिया है? एक रिटायर्ड जज की भी अपनी कई जिम्मेदारियां होती हैं जिसके तहत वो न्याय व्यवस्था को लेकर लोगों के विश्वास को या तो बढ़ा सकता है या फिर घटा सकता है। वैसे अब जब दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी एक धर्मनिरपेक्ष देश में हिंदू धर्म के सभी कार्यक्रमों में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, तो फिर बाकी तो केवल उनके ही पद चिन्हों पर चल रहे हैं। क्या इन रिटायर्ड जजों को पता नहीं था कि बाईस जनवरी को जिस दिन वो अयोध्या में मौजूद थे उस समय कई जगहों में हिंसा की खबरें आ रही थी? अकेले महाराष्ट्र की मैं बात करूं तो मीरा रोड, पनवेल और नागपुर से हिंसा की खबरें सामने आई थी और कई लोगों को उस समय गिरफ्तार भी किया गया था। क्या रिटायर्ड जज को उस समय पता नहीं था कि देश भर में हालात कैसे थे जब वो बाईस जनवरी को अयोध्या में मौजूद थे? लेकिन अब दोस्तों लगता है कि यही नया राम राज्य है जहां पर अब खुलकर अधिकारी एक धार्मिक कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे, रिटायर होकर एक राजनीतिक पार्टी में शामिल होंगे, लेकिन वो शायद ये भूल रहे हैं कि उनके ऐसे व्यवहार के कारण हो सकता है कि लोगों का जो सिस्टम पर विश्वसनीयता है, जो भरोसा है, वो कम हो जाए।
लेकिन अब न्यू इंडिया में लगता है कि ये न्यू नॉर्मल है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, दूसरों के साथ साझा कर उन्हें भी बताएं कि हम क्या कुछ आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, कैसे सिस्टम को खोखला करने की कोशिश की जा रही है और कैसे कुछ लोगों का जो असली चेहरा है वो सामने आ रहा है। अगर आपने एस एम ऑफिशियल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। हम इस तरह के जो वीडियोस हैं तथ्यों के साथ आपके सामने लाते हैं और ये वो सच्चाई है जो शायद गोदी मीडिया आपको कभी नहीं बताए। फिलहाल इतना ही, आप मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।